जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार Bharatvarsh Classes में। प्यारे बच्चों, आज हम लोग class 4 JCERT Jharkhand board द्वारा आयोजित की जाने वाली परीक्षा 9 मई 2023 को आप सभी को गणित विषय का एग्ज़ाम होना है और इसी को हम लोग इसी विषय के बच्चा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कर रहे हैं। प्यारे बच्चों, यह सेट 3 है। इसके पहले मैंने आपको सेट 1, सेट 2 की वीडियो प्रोवाइड कर दी है और अन्य विषयों की भी वीडियो प्रोवाइड कर दी है, तो आप उन वीडियोस को देख करके अपने जांच कर सकते हो, अपनी तैयारी को ज़बरदस्त दिशा दे सकते हो। बच्चा, यह सेट 3 है class 4 math important questions की। सबसे पहले तो आप सभी जितने बच्चे Bharatvarsh Classes पर पहली बार आए हैं, बच्चा इस वीडियो को जल्दी से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसी प्रकार की आपको अन्य वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर ऑन करना है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। प्रथम प्रश्न आप सभी के सामने है। प्रश्न कहता है, निम्नलिखित संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या को पहचानें। यहाँ पे देखिए लिख रखा है 234, 432, 243, 423, 136। इन संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? पहले विकल्प, हम विकल्प यहाँ देख लेते हैं। विकल्प दे रखा है 234, 432, 423, 136। तो विकल्पों से आप देख सकते हो बच्चे कि इन चारों में से सबसे बड़ा यहाँ पे कौन सी संख्या है। देखिए यहाँ पे 432, यहाँ 423, इन दोनों में से कौन बड़ा है? 432 बड़ा है। तो यहाँ पे 432 सबसे बड़ी संख्या है। कौन सी है बच्चा? 432। आपसे यहाँ पे पूछ ले कि सबसे छोटी संख्या कौन सी है, छोटा पूछेगा तो आपका उत्तर होगा 136। अभी हमारा उत्तर है 432। प्रश्न संख्या दूसरा को देखिए तो दूसरा प्रश्न कहता है, निम्नलिखित संख्याओं में सबसे छोटी संख्या को पहचानें। यहाँ पे है 136, 236, 321, 125, 456। हमें सबसे छोटी संख्या को पहचानना है। सबसे छोटा संख्या इसमें कौन सा है? तो विकल्प देखिए 236, 136, 125 या फिर 456। बताइए सबसे छोटा कौन सा है? वेरी गुड, 125। 125 होगा, सबसे छोटा संख्या 125 है। प्रश्न आपको ध्यान से पढ़ना है बच्चा, एग्जाम में भी आपको घबराना नहीं है, एकदम आराम से प्रश्नों को पढ़िएगा और उसके उत्तर को लिखिएगा। प्रश्न संख्या तीसरा दिया गया है, दिए गए अंकों से सबसे बड़ी संख्या क्या हो सकती है? 1 2 4 5 0। यहाँ पे हमें सबसे बड़ा संख्या बनाना है, तो सबसे बड़ा अंक इसमें से कौन सा है? सबसे बड़ा अंक 5 है, तो पहले 5 को लिखेंगे। इसके बाद कौन सा होगा? 5 के बाद 5 से छोटा है 4, फिर 4 से छोटा यहाँ है 2, 2 से छोटा है 1, 1 से छोटा है 0। तो चौवन दो सौ दस यानी चौवन हज़ार दो सौ दस। विकल्प सी सही है। कौन सा सही है बच्चा? विकल्प विकल्प सी सही है। इसका ही उत्तर होगा चौवन हज़ार दो सौ दस।
प्रश्न संख्या चौथा दे रखा है, पाँच सौ सैंतालीस गुने सौ बराबर क्या होगा? तो यहाँ पे देखिए बच्चों, इस प्रकार के प्रश्न को क्या करना है, कैसे करना है। तो पाँच सौ सैंतालीस की गुना किससे हो रही है? सौ से। सबसे पहले यहाँ देखिए, पाँच सौ सैंतालीस की गुना एक से होगी तो पाँच सौ सैंतालीस ही होगा। अब यहाँ पे कितना जीरो एक्स्ट्रा है? दो जीरो है। यहाँ पे देखिए दो जीरो एक्स्ट्रा है तो इसके पीछे दो जीरो लगा दीजिए, यानी चौवन हज़ार सात सौ। चौवन हज़ार सात सौ विकल्प ए सही है। कौन सा सही है बच्चा? विकल्प ए सही है, चौवन हज़ार सात सौ होगा। पांचवा प्रश्न दे रखा है, किसी विद्यालय में बच्चों की संख्या 132 है, बच्चों को चार चार समूह में बांटा गया है, प्रत्येक समूह में कितने बच्चे होंगे? कितने बच्चे हैं बच्चा? 132 है और 132 बच्चों को चार चार समूह में बांटा गया है, तो इसको हम चार से भाग कर देंगे। चार तिया बारह, यहाँ पे एक और दो, चार तिया बारह, कितना हुआ यहाँ पे? यहाँ पे आया भागफल तैंतीस, तो तैंतीस होंगे। प्रत्येक समूह में कितने बच्चे होंगे बच्चा? तैंतीस तैंतीस बच्चे होंगे। विकल्प ए सही है। छठा प्रश्न दे रखा है, निम्न में से किस माह में इकतीस दिन होते हैं? देखिए यहाँ पे दिनों से संबंधित है बच्चा, इस प्रश्न को आप देखिए यहाँ पे कौन सा विकल्प सही होगा? जनवरी, फरवरी, अप्रैल और जुलाई। बताइए इनमें से किस माह में इकतीस दिन होते हैं। वैसे यहाँ पे दो विकल्प सही है, आप बताइए कौन कौन सा सही होगा। तो देखिए बच्चा, जनवरी में इकतीस दिन होते हैं, फरवरी में अट्ठाईस या उनतीस दिन होते हैं, मार्च अप्रैल में यहाँ पे तीस दिन होते हैं और जुलाई में इकतीस दिन होते हैं। तो आप विकल्प ए और डी को सही कीजिए, विकल्प ए और डी दोनों सही हैं। आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है बच्चा कि किस महीने में इकतीस दिन होते हैं, किसने महीने में तीस दिन होते हैं। देखिए मैं आप सभी को एक बार यहाँ पे लिखवा दे रहा हूँ, आप सभी अपनी कॉपी में नोट जरूर कीजिएगा। देखिए जनवरी में इकतीस दिन होते हैं, मार्च में, मई में, ठीक है, जनवरी फरवरी में अट्ठाईस या उनतीस होगा, मार्च में इकतीस, अप्रैल में तीस, मई में इकतीस, जून में तीस, जुलाई और अगस्त में इकतीस इकतीस, सितंबर में तीस, अक्टूबर में इकतीस, नवंबर में तीस और दिसंबर में इकतीस होगा। तो जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर में इकतीस दिन होते हैं और यहाँ पे इसमें होगा अट्ठाईस या उनतीस और इसमें होगा तीस दिन। ये आपको ध्यान रखना है। प्रश्न संख्या सातवां है, मंगलवार के पहले क्या आता है? तो आपको दिनों का क्रम याद रखना है। पहले आता है सोमवार, फिर आता है मंगलवार, फिर आता है बुधवार, फिर आता है गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार। तो देखिए मंगलवार के पहले क्या आ रहा है? सोम। क्या आ रहा है बच्चा? सोमवार आ रहा है। तो यहाँ पे सही विकल्प होगा डी, सोमवार। कौन सा होगा? सोमवार होगा।
ये याद रखना है आपको, सप्ताह में सात दिन होते हैं। शनिवार और सोमवार के बीच क्या आता है? तो देखिए शनिवार और यहाँ पे है सोमवार, तो शनिवार के बाद क्या आता है? शनिवार के बाद आता है रविवार। तो शनिवार, रविवार, सोमवार, तो शनिवार और सोमवार के बीच में आएगा रविवार। यहाँ पे एक विकल्प आप कर लीजिए, प्रश्न यहाँ पे डी विकल्प कर लीजिए, रविवार। रविवार यहाँ पे सही होगा। कौन सा होगा बच्चा? रविवार। शनिवार और सोमवार के बीच रविवार आता है। प्रश्न संख्या नौवां दे रखा है, कपड़े के दो टुकड़ों की लंबाई क्रमशः पाँच मीटर और पचास सेंटीमीटर और आठ मीटर साठ सेंटीमीटर है, तो उनकी कुल लंबाइयाँ बताइए। देखिए यहाँ पे मीटर दे रखा है और सेंटीमीटर दे रखा है, तो आप इस तरह मीटर और सेंटीमीटर लिख लीजिएगा। मीटर के नीचे मीटर लिखिएगा, पाँच मीटर और यहाँ पचास सेंटीमीटर, सेंटीमीटर के नीचे लिखेंगे आठ मीटर और यहाँ पे साठ सेंटीमीटर, ऐसे लिख लेना है, जोड़ देना है। जीरो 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 छः पाँच ग्यारह का एक, हाथ में एक, पाँच आठ पाँच तेरह और एक चौदह, यानी चौदह मीटर और दस सेंटीमीटर, चौदह मीटर दस सेंटीमीटर। विकल्प ए सही है। कौन सा बच्चा? विकल्प ए सही है। दसवां प्रश्न दे रखा है, दो किलोग्राम तीन सौ पचहत्तर ग्राम को हम किलोग्राम में लिखना है। तो देखिए दो तीन छः पाँच, हम जानते हैं कि एक के जी में होता है एक हज़ार ग्राम। कितना ग्राम? एक हज़ार, यानी एक के पीछे तीन शून्य। यहाँ पे भी पीछे से तीन अंकों के पहले दशमलव लगाएंगे, तो पीछे से गिनिए, पीछे से तीन अंक गिनिए, तो एक दो तीन, यानी यहाँ तीन में आ रहा है, यहाँ दशमलव लगेगा। दो दशमलव तीन सात पाँच के जी, दो दशमलव तीन छः पाँच के जी, यानी दो किलो तीन सौ पैंसठ ग्राम को हम लोग ऐसे लिखेंगे दो दशमलव तीन छः पाँच के जी। विकल्प ए सही है। तो बचाइएगा बच्चा, आप सभी का इसमें कितना मार्क्स आया, दस में से आप सभी के कितने स्कोर हुए। वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और Bharatvarsh Classes को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।